गरीबी की जंजीर को तोरने का एक ही रास्ता है और वो है नौकडी तो सबसे पहले जो confusion है कि लोको पालेट बनने के लिए minimum qualification क्या सब होना चाहिए तो मैं आपको बता दू लोको पालेट का जो पोस्ट है वो ITI level के student के लिए है और भी बहुत सारे courses होते हैं जो कि ITI के साथ भर सकते हैं फॉर्म लेकि यह जो course है वो main रूप से वो ITI के student के होता है कि हो सकता है आने वाले दिन भी इसको change कर दे इसको diploma कर दे या फिर बीटेक कर दे जो भी हो लो मैं आपको इस बात को clear कर दो यह जो course है यह जो ITI यह जो लोको पालेट का जो पोस्ट है यह especially ITI के student के लिए है तो ऐसा बिल्कुल ना सोचे कि ITI ना करकर जूश का पोल टेकनिक है वही कर सकता है दूसरा सवाल मैट्रिक में कितना परसेंट नंबर चाहिए मैट्रिक में आपका कितना परसेंट नंबर चाहिए तो ऐसा कहीं पर भी जिक्र नहीं किया गया है किसी भी सरकारी नौकडी में फिलाल बात करता हूँ लोको पालेट में कि आपको मैट्रिक में कम से कम 40% 50% 60% 70% होना ही चाहिए ऐसा कुछ नहीं है वहाँ पे लिखा गया है सिर्व और सिप क्या आपका मैट्रिक पास होना ही ज़रूरी है यहाँ पे परसेंटेज कभी दरशाया ही नहीं गया कि इतना परसेंट वालों का ही होगा जो भी सिर्व पास हैं वो बिल्कुल भर रखते हैं जिसका नंबर कम होता है परसेंटेज कम होता है बहुत साही लोग उसको भरकाते हैं समझाते हैं कि तुम नहीं हो पाता है तुम क्यू कर रहा है तयारी तो ऐसे सब ही लोग तयारी किज़ें आपका हो जाएगा, अब दूसरा सवाल तीसरा सवाल यह है, मैट्रिक या फि मैट्रिक के समझ करक्षे, उसका मैट्रिक के बाद, ITI करना चाहिए, आपी पॉल्टेक्निक करना चाहिए ITI के बाद, मतलब कि इतने जाए जवाल होते हैं, इस पूल्टेकी मैट्रिक के बाद, ॥ो मैं आपको बता दू, यह METरिक के बाद चलेगा, वैसे METरिक के बाद, आप किसी भी जगप पर रहे हो तो भी आप ITI कर सकते हो, या फि intermediate के बाद भी आप जब चाहे तब आप ITI कर सकते हो ITI करने के लिए minimum qualification है वो है आपका metric metric plus ITI या पि metric बाद जो भी किये ITI कर लिजे कोई दिक्कत नहीं है तो यह रहा आपका confusion दूर अब देखिए metric में percentage में ने दूर कर दिया metric बाद ITI चलिए अब देखिए ITI के जो सबसे ज़्यादा best trade है वो कौन सा है तो ITI के जो सबसे ज़्यादा best trade है वो मैं आपको बता दूर नमबर वन अगर आप ITI करने जा रहे हैं अगर आप ITI करने वाले हैं तो आप electrician को select किजिए आप electrician को number one में select किजिए number two में आप select किजिए feeder को और number three में आप select किजिए electronics को electronics in mechanics ठीक है electronics in mechanics electronics in mechanics एक होती है electronics in radio TV दोनों से आप बन सकते हैं लोग को पाले हैं लेकिन आपका electronics in mechanics ज़्यादा बहतर है तो यह रहा आपका तीन trade और चवथा जो trade है यह है आपका diesel mechanic diesel mechanic तो अगर आप diesel mechanic से करते हैं IT यह जो course है diesel mechanic यह होती है सिर्फ सिर्फ एक साल की तो अगर आपका उमर ज्यादा हो रहा है तो आप diesel mechanic से कर लिजे अगर आप बिलकुल नए अगर आप 25 साल से ऊपर है तो आप diesel mechanic कर लिजे आपके लिए बहतर रहेगा और सिर्फ और सिर्फ एक ही आईटिया का ऐसा trade है जिसका नाम है diesel mechanic इसके बाद आप आप लोको पाइल्ट बन सकते हैं ऐसा कोई भी एक साल वाली आईटिया ट्रेड नहीं जिसके बाद आप लोको पाइल्ट बनने बन सकते हैं तो यानि यह चार में से जो आपको मिलेगा इसमें से कर लिजे आईटिया अब देखे आईटिया करने के लिए आपको कैसे करें अब ITI के बारे में एक दो confusion और दूर कर रहे हैं बीट थोड़ी सी लंबी बन जाए कोई दिक्कत नहीं आप लोग पूरा जरूर देख लिजेए क्योंकि मैं आप लोग के confusion को मैं दूर करने जाता हूँ का अंतर होता है अगर आपको private site करने यह तो इसमें आपको पैसे खर्च करना पड़ता है class नहीं भी कर सकते हैं तब भी चले लेकिन अगर आप सरकारी site करते हैं तो आपको एक इंट्रेंस टेस्ट पास करना पड़ता है उसमें कोई भी आपको फीस एक्स्टा नहीं लगती है बिल्कुल कम से कम खर्च में आपका हो जाएक आइटिया है और इसमें आपकी security जाता रहे कि यह बिल्कुल मानता प्राप्त है सरकारी है तो मानता प्राप्त होगा है अच्छी तरह से बहुत बार private college का मानता रात हो जाता है अप भी बहुत सारे fraud college होते हैं इसलिए आप जरूर से जरूर देख लें वहां के इस्ट्रेंट जो पासाट होकर के कही नौकरी कर रहे हैं उससे जरूर एक वर कॉंटेक्ट क कर ले कि इतने दिन से चल रही कितने साल से चल रही बिल्कुल नया जो इटिया college खुला है उसमें admission लेने से बिल्कुल बचिये कि वह सकता है उसकी मानता नहीं हो और आपको तो यह रहा आपको आप प्राइवेट से भी कर सकते हैं सरकारी से करने के लिए आपको इंट्रें को अप सेलेक्ट करिएगा अब देखे आइटिया तो हो गया ncbt अफी से बिल्कुल नहीं बताया गया है यह बस प्राइवेट वालों को ncbt थोड़ा ज़्यादा मानता देता है अगर आपको ncbt से कर रहे हैं तो बहतर है अगर आप से बिल्कुल कर रहे हैं तब भी कोई बहतर होगा यह ncbt थे वह इसे ज्यादा कुछ अंतर हो कुछ भी अंतर नहीं होता है वह बस प्राइवेट कंपनी में नौकरी के लिहाद से यह सब जी होता है अब अगला सवाल जो है कि लोको पालट बनने के लिए अप्रेंटिस करना जरूरी है क्या आइसा कोई जरूरी नहीं है लोको पालट बनने के लिए आईटिय एक बाद अप्रेंटिस करना बिल्कूल भी जरूरी नहीं है अगर आप कर लेते हैं तो आपके लिए बहतर होगा क्योंकि आपके पास नौकरी का बहुत सारा मौका एक्स्टा मिल पाएगा लोको पालट बनने के अलावा में अगर आप ITA अफ्रैंटिस कर चुके हैं तो इसका लोकोotz में आपको कोई फाइदा मिलेगा या आप य नहीं मिलेगा इसका कोई फाइदा आपको मिलेगा नहीं बिलकुल नहीं मिलेगा बस आपको पास ITA अप्रैंटिस का खर्चे होती है सरकाडी से करते हैंätta आपको पांस-डास जर में काम चल जाएगी दिप्लमा वही बात है अगर आप सरकाडी से डिप्लमा करते हैं तो अप्वाइब आप उप्षाफ करते नि से दिप्लमा करते यह- tis-et आप करने पर आप लोको बन पाएगा, तो नंबर वन जो अगर आपको ब्रांच eleg करना है, वैसे आप इपनी चोईस रखिए, लेकिन अगर आपको नौगरी देने के लिहाज से, जो नंबर वन जो ब्रांच है दिप्लोमा का, वह आपका electrical engineering, वह आपका electrical engineering, नमबर टू जो है वो है mechanical engineering mechanical engineering नमबर थी जो है वो है electronics electronics and communication number four जो है जो से कि आप मतलब इसको करते हैं वो है आपको automobile engineering और Civil Engineering, Computer Science Engineering अगर आप इन दोनों से करते हैं तब आप Locopilot में नहीं जा सकते हैं इसलिए मेरे अनुसार जो Diploma का जो सबसे में जो ब्रांच है जिससे आप Locopilot बन सकते हैं वो सब ये चीज रहा और आपको Diploma किस तरह से करनी है तो इसके लिए में भी आपको बता दूँ अगर आपको पास पैसे काफी जादा है तो आप इसको Private से भी कर सकते हैं अच्छे College से और अगर आपको पास पैसे नहीं है लेकिन आप में Talent है आप Interest Test को निकाल सकते हैं तो आप अपने State के Interest Test को आप अपने State के Interest Test को निकाल लेजे ये Interest टे बिल्कुल इजी होती है इसमें आपको Math, Physics, Chemistry से Objective Question पूछे जाते हैं और आप किसी वे State के इसको निकालने बहुत आसान होता है आप इसके लिए हमारा Online Coaching और Notes ले सकते हैं इसका आराम से आप ITI या फिर Diploma के Interest Test सरकारी Interest Test को आप निकाल सकते हैं चलिए अब हमने बात कर लिया Diploma, ITI के बारे में और दोनों से आप लोकोपैल्ड बन सकते हैं ये जो ITI होता है या फिर Diploma होता है ये तो आपका Metric के बाद ही हो जाता है अईसा कोई जरूरी निका आपको Inter के बाद करना चाहिए ये Metric के बाद का कोर्स है लेकिन अगर आप Diploma करने जाते हैं तो Diploma का जो कोर्स का परहाय होता है तो मैं आपको बता हूँ है अगर आपके उमर अभी बिल्कुल नया है तो आप Metric के जर्ष्ट बाद आप Diploma Apply कर दिये हो सके तो कर लिजए अगर नहीं हो पाए तो आप Intermediate के बाद अगर आप Diploma में जाते हैं तो आपका Diploma में Performance काफी अच्छा रहता है वैसे कोई दिक्कत नहीं है परने वाले स्ट्रेंट के लिए लेकिन अगर आप 12 के बाद जाते हैं Diploma करने के लिए तो आपके लिए बहतर है कि आपका Mind पहले थोड़ा मैच्छर रहेगा तो आप Diploma कोर्स की पढ़ाई को कर पाएगा क्योंकि ये बहुत ही जादा Difficult कोर्स होता है इसमें Engineering की सारी चीज़े पढ़नी पढ़ते है IIT, BTEC ये सब कोर्स मतलब वही सब BTEC वाले की किताब पढ़नी पढ़ते है अब को Diploma के लिए तो अब हम बता हैं आपको कोर्स के साथ-साथ लोग को पाइलेट की तैयारी आपको कैसे करनी है तो देखे, वैसे बहुत साही लोग सोचते है कि मेरे पास तो डिग्री नहीं इसलिए तैयारी कैसे करे तो मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको आपको डिग्री नहीं है लेकिन अब वही आप ITI कर रहे है ITI या फिर डिप्लोमा का कोर्स अभी आपका चल रहा है अभी बिल्कुल रनिंग में चल रहा है ITI का कोर्स होता है वो होती आपका दो साल का कोर्स होता है और इसमें जादा कुछ आपको परना परता ने इसलिए आपको इसमें बिल्कुल फिरी रहते हैं उसके बाद vacancy निकलती है फिर आप उस vacancy को दे करके आप आराम से पास कर सकते हैं नहीं तो फिर आपका दो साल लग जाएगा आपको तैयारी करने में तो फिर आपका ITI भी डिप्लोमा किया हुआ बहुत ज़्यादा बेकार चल जाएगा इसलिए आप ITI और डिप्लोमा के सा बात साथ आप लोको पालेट की भी तैयारी कर लिजे इसका syllabus इसका coaching मैं आपको सब कुछ बता रहा हूँ इस वीडियो में इस देखने ध्यान से तो इसके लिए आप लोग को हमारा online product जोईन करना पड़ेगा जो कि है मैंने लिखा यह जो master notes है यह इंडिया के सभी competitive exam के लिए काफी ज़्यादा useful है इसी में से 90% कोचन आपको exam में tally करता है तो आपको यह master notes अपने घर पे मंगवाना पड़ेगा यह all syllabus आती है सभी topic के लिए आती है master notes और दूसरा आपको online coaching जो है दूसरा आपका smart video coaching smart video coaching में होता क्या है कि आपको video link मिलती है आपको download करने के लिए video link मिलती है और आपको उसमें मैं ही पढ़ाऊँगा आपको आपको सभी topic मैं आपको पढ़ाऊँगा और उस topic को पढ़ने के बाद आप एजली एक बाद में आप कोई भी चीज़ को सीख सकते हैं और एक बाद में आप सब कुछ सीख लिए तो उसके बाद फिर आपका exam निकलना बहुत ज्यादा मतलब आसान हो जाती है और कोई भी द searching को जरूर जोइन किजिए जरूर लेजिए और इसमें से बस थोड़ा थोड़ा बस आप पढ़ते रहें फिर जैसे आपके बाद डिगरी आएगी आप किसी निकिसी जरकाई नौकरी में आपका result आजाएगा all the best thank you so much अगर आपको किसी तरह कुछ भी दिक्कत हो तो आप में call कर सकते हैं फोन पर पूछ सकते हैं और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो अगर आप फ्यूचर में लोको पालिट या फिर डिप्लोमा कर रहे हैं आईटे करने के बाद आप लोको पालिट बने मैं solution निकाल के आप तक पहुँचा सकूँ और इसके अलाबा इस वीडियो को भी like कर देए क्योंकि मैंने इसमें आपके बहुत सारे सवालों का जवाब दे दिया होंगा अगर आपके पास किसी और भी कुछ सवाल है तो आप में पूछ ये फिर अगले वीडियो में उसके बारे में डिसकस करेंगे और थैंक्यू सो मच